तो दोस्तों आज है 28 जनवरी 2022 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए GTL infrastructure limited company के शेयर्स का कंप्लीट एनालिसिस। अगर आपका इस कंपनी में निवेश है या फिर आप इसमें फ्रेश निवेश करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। इस video में सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस कंपनी में इस वक्त निवेश करना सही रहेगा या फिर नहीं। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप बड़ी आसानी से ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं लेके चलता हूं आपको सबसे पहले स्क्रीनर डॉट इन पे, जहां पे इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे हम लोग बारीकी से हर एक चीज़। तो मैं लेके आ चुका हूं आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप यहाँ पे सत्ताईस सौ इक्यावन करोड़ का है, ठीक है। इसका करंट शेयर प्राइस दो रुपये अठारह पैसा हो चुका है, हाईएस्ट बना चुका है चार रुपया नब्बे पैसा इस साल में, लोएस्ट बना चुका है पैंसठ पैसा। कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो यहाँ पे दिया नहीं है, जिससे हमें पता चलता है कि कंपनी का शेयर्स का वैल्यूएशन इस वक्त क्या चल रहा है, शेयर प्राइस महंगा हो चुका है या फिर सस्ता हो चुका है। तो वीडियो के अंत में मैं आपको बताने वाला हूँ इस कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो। आपको बाकी का चीज़ें यहाँ पे बता देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस कंपनी का इस वक्त बुक वैल्यू एक रुपया छत्तीस पैसा माइनस पर चल रहा है, ठीक है, माइनस। आपको ध्यान रखना है ये सारी चीज़ें इस कंपनी पे निवेश करने से पहले। यहाँ पे कंपनी डिविडेंड नहीं देता, आप देख सकते हैं कंपनी का फेस वैल्यू इस वक्त दस रुपये का चल रहा है। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको बाकी का इसका चीज़ें बता देता हूँ। तो आपने गौर किया होगा इस कंपनी का एक ज़माने में सौ रुपया शेयर प्राइस था, ठीक है। तो अभी घटते घटते पूरा एकदम निचले स्तर पे आ गया, बहुत ही नीचे। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि इसका कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है अभी भी उतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है। बीते पाँच सालों के मुकाबले में अगर देखेंगे तो सिर्फ दस परसेंट के आसपास का सेल्स ग्रोथ है, लेकिन ग्रोथ सेल्स ग्रोथ है, आपको ये चीज़ें ध्यान रखना पड़ेगा, नेगेटिव पे नहीं है, इसका सेल्स ग्रोथ पे चल रहा है इस वक्त, ठीक है। यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग देखेंगे तो बहुत ही कम है, प्रोमोटर्स का होल्डिंग सिर्फ साढ़े तीन परसेंट के आसपास है। और प्रोमोटर्स का जो प्लेज है यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा का हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट होल्डिंग इसका अभी भी गिरवी रखा हुआ है। उसके बावजूद इस वक्त बीते तीन सालों में इस कंपनी ने अपना प्रोमोटर्स का होल्डिंग सोलह परसेंट से ज़्यादा घटा चुका है, लगभग सत्रह परसेंट के आसपास। तो चलिए देखते हैं सारा होल्डिंग किसने बाय करके रखा है। तो मैं लेके आ चुका हूं आपको शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे। आप यहां पे देख सकते हैं दिसंबर 2021 के लास्ट क्वार्टर के बाद यहां पे 3.33% इस कंपनी का प्रोमोटर्स का होल्डिंग बचाओ। यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर का भी थोड़ा बहुत निवेश है दो परसेंट के आसपास। सबसे ज़्यादा निवेश है यहाँ पे डोमेस्टिक इन्वेस्टर का, ठीक है। हालांकि डोमेस्टिक इन्वेस्टर भी अब थोड़ा थोड़ा करके इस कंपनी से अपना प्रोमोटर्स का सॉरी अपना होल्डिंग घटाना शुरू कर चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जून 2021 के क्वार्टर में यहाँ पे इकसठ परसेंट के आसपास था। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा घटा दिया इसने अपनी होल्डिंग, ठीक है। तो फिलहाल इस वक्त फिर भी यहाँ पे बहुत ही शानदार होल्डिंग है डोमेस्टिक इन्वेस्टर का, और यहाँ पे पब्लिक का टोटल होल्डिंग बचा हुआ है फोर्टी थ्री परसेंट। तो कुल मिला के एक पेनी स्टॉक के मुताबिक बहुत ही रिस्की फंडामेंटल है। आपको पहले बता दूं कि पेनी स्टॉक्स में आपका पैसा कभी भी डूब सकता है और आपको मालामाल भी कर सकता है। ये सारी चीज़ें ध्यान रखने के बाद अभी हम चलेंगे इस कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। तो हम आ चुके हैं कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। दोस्तों शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि जो भी आज के टाइम पे मतलब टेलीकॉम सेक्टर है, आने वाले दिनों में फाइव जी आते आते सारे के सारे सेक्टर्स बहुत ही धमाल करने वाला है। तो आपको चूज़ करना है आपके लिए कौन सा शेयर्स बेस्ट होने वाला है टेलीकॉम सेक्टर के लिए, ठीक है। टेलीकॉम सेक्टर बहुत जल्द फाइव जी लॉन्च करने वाला है, तो इसमें बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। लेकिन आपको निवेश करने से पहले हर एक कंपनी का फंडामेंटल को जानना है बड़ी एकदम करीब से, ठीक है, उसके बाद ही आपको निवेश करना है। तो अभी मैं आपको बता दूं इस कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न में इस वक्त हलचल मचना शुरू हो चुका है। आप देख सकते हैं आज के दिन ये आपको पाँच परसेंट के आसपास का अपर सर्किट दे रहा, दे रहा है, ठीक है। मार्केट चालू है इस वक्त। अगर आप वीकली चार्ट पैटर्न देखेंगे तो four percent seventy six percent का ठीक ठाक रिटर्न यहाँ पे इस हफ्ते में हाई बनाया था दो रुपया पच्चीस पैसा, ठीक है। उसके बाद लोअर सर्किट लगना शुरू हो चुका था इसमें लगातार एवरीडे फाइव परसेंट वाला लोअर सर्किट, तो उसको कवर करने के बाद दो दिन से अपर सर्किट दे रहा है। तो यहाँ पे आपका टोटल फोर पॉइंट सेवेंटी सिक्स एक हफ्ते का यहाँ पे बचा है। मैक्स टू मैक्स अगर वन मंथ का देखें, एक महीने में यहाँ पे पंद्रह परसेंट का ठीक ठाक रिटर्न दे चुका है। एक महीना पहले इसका शेयर प्राइस आप देख सकते हैं एक रुपया नब्बे पैसा था, उसके बाद फिर हाईएस्ट बनाया दो रुपया चालीस पैसा। मतलब इस वक्त बहुत ही वॉलेटाइल चल रहा है इस कंपनी के शेयर्स पे, ठीक है। तो ये सिर्फ सब चीज़ें आपको ध्यान रखना है। मतलब एक रुपया नब्बे पैसा से सीधा दो रुपया चालीस पैसा, फिर से लोअर सर्किट यहाँ पे दो रुपया बनाया लो, उसके बाद फिर से दो रुपये पैंतीस बनाया हाई। तो इस हाई से ये हाई छोटा है, तो इस वक्त ये थोड़ा सा लोअर सर्किट की ओर जाता नज़र आ रहा है। अगर पूरे महीने का चार्ट पैटर्न देखेंगे आप तो सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न में देखेंगे तो यहाँ पे फोर्टी वन परसेंट का यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न, मतलब आधा पैसा डूब चुका है जो छः महीना पहले इस कंपनी पे निवेश किया था। छः महीना पहले इसका मतलब ऑलमोस्ट चार रुपये के आसपास इसका शेयर प्राइस था। चार रुपये का शेयर प्राइस सीधा एक रुपया डेढ़ रुपये पे आके रुका। तो फाइनली छः महीने के चार्ट पैटर्न पे यहाँ पे थोड़ा सा अपर सर्किट की ओर जाता नज़र आ रहा है, ठीक है। ये सारी चीज़ें ध्यान रखिए। Max to max one year में कुछ नहीं है। अगर फाइव ईयर का देखेंगे तो यहाँ पे फोर्टी एट परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है।
पाँच साल पहले आपको बता दूं, यहाँ पे 2017 में इसका शेयर प्राइस सात रुपये आठ रुपये के आसपास था। तो यहाँ पे जो भी निवेश किया है वो तो पूरी तरह से डूब चुका है, अभी भी उनका लॉस से रिकवर नहीं हो पाया वो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। मैक्स टू मैक्स दिखा देता हूँ। यहाँ पे शुरुआत हुआ था ये कंपनी 2006 में, इसका लिस्टिंग हुआ था तेईस रुपये से। तेईस रुपये का शेयर 2006 से 8 तक ये आपका सौ रुपये के आसपास चला गया था। फिर यहाँ पे जो तेज़ी देख के यहाँ पे निवेश किया वो तो बर्बाद हो चुका है पूरी तरह से। आप यहाँ पे देख सकते हैं नब्बे परसेंट का नेगेटिव रिटर्न, मतलब सौ रुपये लगाया था तो उसका दस रुपये बचा है इस वक्त। तो 2007 से ये कंपनी लगातार ही लोअर सर्किट पे गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2018 से 21 तक यहाँ पे ट्रेड हुआ ही नहीं है, ना के बराबर ट्रेड हुआ। फाइनली अगर आप छः महीने का चार्ट पैटर्न या फिर एक महीने का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो इस कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे एक पॉजिटिव चार्ट पैटर्न देखने को मिल रहा है। हालांकि अगर आप देखेंगे तो सबसे सॉरी तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सबसे नीचे गिर चुका है ये कंपनी का शेयर, मतलब इससे सस्ता आपको ये शेयर नहीं मिलने वाला है आने वाले दिनों में। तो आपको निवेश करने से पहले, ऐसे कंपनी पे निवेश करने से पहले आपको अपनी तरफ से कंपनी का फंडामेंटल को पूरी तरह से रिसर्च करना है, उसके बाद ही निवेश करना है, ठीक है। हमारे वीडियो बनाने का उद्देश्य सिर्फ यही है कि हम कंपनी की सच्चाई, जो भी कंपनी का फंडामेंटल है आप तक पहुंचना, उसके बाद आपको रिसर्च करने के बाद ही किसी भी कंपनी में निवेश करना है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं वाइंड अप करते हैं। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और किसी भी कंपनी पे निवेश करने से पहले आप अपनी तरफ से उस कंपनी को ज़रूर समझिए। उसके बाद stoploss के साथ, खासकर पेनी स्टॉक में मिनिमम से मिनिमम इन्वेस्ट कीजिए ताकि पेनी स्टॉक्स में पैसा डूबने के बाद आपका ज़्यादा नुकसान ना हो, ठीक है। डूब भी सकता है, इसमें आपको मालामाल भी कर सकता है। तो मिलते हैं अगले video में। हमारे वीडियो को अंत तक बहुत बहुत धन्यवाद।